हेलो एजुकेटर्स, कैसे आप सभी? स्वागत करते हैं आपके अपने youtubechannel Cyber Hub पे। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पैनल में प्ले स्टोर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। काफ़ी सारे टीचर्स जो हमसे पूछते हैं कि सर आपके पैनल में प्ले स्टोर है, सर क्या आप पबजी खेलोगे या ट्रू कॉलर इंस्टॉल करोगे? एक टीचर के अकॉर्डिंग जिस पे पैनल पे इतनी रिसर्च करके बनाया गया है वो आप लोगों के लिए ही बनाया गया है कि उसके अंदर क्या चीज़ें होनी चाहिए क्या नहीं होनी चाहिए। प्ले स्टोर पहले maxhub में आता था, जो पुराने यूजर्स हैं maxhub के आप देखेंगे कि उसमें maxhub में प्ले स्टोर था, लेकिन उस प्ले स्टोर को maxhub ने हटा दिया था। वजह क्या थी कि पैनल के अंदर जो रैम और जो स्टोरेज है वो एक्सपेंडेबल नहीं है, वो उतनी ही रहती है लिमिटेड जितनी वो स्टार्टिंग में आती है। तो एक टाइम इंटरवल के बाद, कुछ टाइम के बाद वो चीज़ें स्लो हो जाती हैं, तो पैनल में लैगिंग ना आए या हैंग का इशू ना आए, इस वजह से इसमें से प्ले स्टोर को हटाया गया था। अब आप पूछते हैं क्या हम इसमें ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं? जी हाँ, आप बिल्कुल ऐप इंस्टॉल कर सकते हो। अगर मैं बात करूं, जैसे कॉमनली लोग पूछ रहे हैं कि सर आपके में सोलर चल जाएगा, सोलर पैनल। सर अगर आप ओपीएस में जाएंगे, ओपीएस में इजी नोट 5 के अंदर ये फंक्शन ऑलरेडी गिवन है, बट होता क्या है कि आप लोग ओपीएस तक पहुंचने ही नहीं देते लोग आपको, उससे पहले ये कह देते हैं ओपीएस की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो एक प्ले स्टोर की चीज़ दिखा के आपको ओपीएस से दूर कर देते हैं। ये ऐप है, आप नॉर्मली अपने एंड्रॉयड में सोलर सिस्टम करेंगे तो सबसे ऊपर ये आता है। मैंने इसको स्टार्टिंग से इस वजह से लगाया है ताकि आप लोग देख सके कि ये पैनल पे कैसे चल रहा है। अब पैनल में हमारे पास फीचर है कि मैं इसको हाफ स्क्रीन पे चलाऊं या मैं इसको फुल स्क्रीन पे चलाऊं या मैं इसको किस कॉर्नर पे चलाऊं। ठीक है, अब मान लीजिए अब स्क्रीन पे जैसे ही टैप करेंगे ये चल जाएगा। कोई इंटेंशन ऐसी नहीं कि सिर्फ यही चलाना था। सुबह टीचर से बात हुई तो टीचर से बात होने के बाद सोलर का उन्होंने पूछा कि सर आपके में थ्री डी सोलर चल जाता है, तो हमारे विंडोज़ में भी चल जाता है, maxhub के ओपीएस में, इजी नोट 5 के सॉफ्टवेयर में भी सोलर सिस्टम है, बट मैंने उनको ये एंड्रॉयड का चला के दिखाया। ये लो सर, आपको इसको घुमाना है, लो सर घुमा लिया। ये अर्थ पे क्लिक किया, लो सर ये आ गया अर्थ। विजिट करना है, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, ये बेसिक है सर, ये आ गया ना अपग्रेड के लिए। अब मुझे वीडियो यहां से बनानी थी जहां से अपग्रेड ना शो करे, बट मैंने आपको स्टार्टिंग से इस वजह से दिखाया ताकि एक ट्रांसपेरेंट जो चीजें हमारे और आपके बीच में जो चल रही हैं वो हमेशा चलती रहे।
आपको इसका स्ट्रक्चर देखना है, स्ट्रक्चर पे देख लो, ये आ जाएगा। ये बेसिक है। सर, आप maxhub के पैनल के अंदर ऐप इंस्टॉल कर सकते हो। ये तो आपका सोलर का हुआ। नेक्स्ट अगर हम बात करें, आप इसके अंदर जूम मीटिंग भी इंस्टॉल कर सकते हो। आपको कोई जूम मीटिंग करनी है, आप इसके अंदर माइक लगाएं, अपना वेबकैम लगाएं और आप इसको यूज करें। अब अगर हम बात करें आपके टीचिंग सॉफ्टवेयर की या एप्लीकेशन की, ये अपना एप्लीकेशन है जीनियस मेंटर, बहुत ही काबिल हाथों में है ये पुनीत सर के। अब ये अपना मेंटर यहाँ पे चलेगा। लो सर, अगर आपके पास अपना कोई टीचिंग सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जो है, आप उसको इस पैनल पे भी चला सकते हैं। फुल स्क्रीन पे चला लो। जीनियस मेंटर है क्लास सिक्स टू क्लास ट्वेल्थ के लिए आपको फ्री क्लासेस देता है ऐप पे या कम उस पे, जो गरीब बच्चे हैं उनको फ्री में देता है। और अभी इसमें रिकॉर्डिंग सारी कंप्लीट हो चुकी हैं, तो ये अब आप बहुत जल्दी मार्केट में भी आएगा। ऐप चल गया। अब अगर हम बात करें कि सर अगर बाय चांस ये ऐप अगर नहीं होता तो अगर आप ये देखिए होल ऐप्स में गए, पहले मैं इसको चला देता हूँ ताकि आपको ये रहे कि हाँ ये चीज़ें पहले से चल रही हैं। एक तरफ हमने ये विंडोज़ को ओपन करा, अगर हम नोट 5 ओपन करते हैं, इजी नोट 5, तो इजी नोट 5 के अंदर भी आपको सोलर सिस्टम देखने को मिलेगा। लो सर, होता क्या है कि डीलर आपको उस जगह तक आने ही नहीं देते जहां पे उनकी कमियां होती हैं। वो आपको प्ले स्टोर पे उलझा दिया। सर आपका प्ले स्टोर का काम क्या है? अगर आप ये देखेंगे कि हमारा प्ले स्टोर का ये काम है तो आप हमें बताएं। अब अगर आप ये देखेंगे तो ये भी रोटेट कर सकता है, ठीक है। मरकरी, वीनस कहाँ गया, अर्थ। हम अर्थ की अगर बात करें तो मैंने अर्थ को ऐसे सेलेक्ट करा, एक्सप्लोर अर्थ आ गया। अब इसकी इंफॉर्मेशन भी आ जाएगी, टू डी मैप्स आ जाएगा, थ्री डी मैप्स आ जाएंगे, वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। ये भाई साहब तो रुक ही गया, एक बार बंद करके चला लेते हैं इसको।
maxhub के पैनल में किसी को कोई भी डाउट हो, कोई सर्विस से रिलेटेड हो, तो वो हमसे बिल्कुल मिल सकता है, बात कर सकता है। आप आगे से ये मत पूछेगा कि सर क्या आपके पैनल में प्ले स्टोर है। आप जोन सा ऐप बोलेंगे वो मैं ऐप इसमें इंस्टॉल कर दूंगा, चला दूंगा। ये रहा इसमें, और ये अपना maxhub का पहले से है। अगर हम बात करें सोलर की तो ये देखिएगा दोनों का कंपैरिजन है यहाँ पे। चीज़ें वही हैं, बस थोड़ा सा यूज़र इंटरफेस का फ़र्क है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर किसी को maxhub की सर्विसेज में कोई दिक्कत आ रही है तो maxhub की टीम हमेशा आपके साथ है। जिस डीलर से आपको सपोर्ट नहीं मिल पा रहा, हम आपको सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि हमारी सर्विसेज एज कमिटमेंट 24 आवर्स चालू है। नमस्कार, जय हिंद।